हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे। मैं हूं आपका दोस्त साजिद अलवी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको नेक के अकॉर्डिंग तीन टिप्स बताएंगे, किस प्रकार से आप कम बुकरम के अंदर ज़्यादा neck cutting करेंगे, नेक को बनाने का सही तरीका और किस तरीके से आप नेक के शोल्डर्स को, कुर्ती के शोल्डर्स को अटैच कर सकते हैं। हमारे पास तरह की बहुत सारी कमेंट आती है कि हम नेक को अच्छे तरीके से कैसे बनाएँ, शोल्डर कैसे अटैच करें और कम बुकरम में ज़्यादा से ज़्यादा नेक कैसे कटिंग करें, ये हम आपको बताने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में हमने एक डेमो के तौर पर कुर्ती ली है, इसमें आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे हमारे पास एक छोटी बुकरम है, इस बुकरम के अंदर से हम आपको चार नेक, दो नेक आगे के और दो नेक पीछे, मतलब दो कुर्ती के लिए हम आपको नेक काटना बताएंगे। बहुत ही आसान तरीका है। आपको सबसे पहले तो इस तरह की कोई बुकरम, टेट्रॉन, पेपर फ्यूज जो भी आप यूज़ करते हैं आपको वो ले लेना है, कैनवास वगैरह। हम इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। अब हम आपको बता देते हैं कि इसकी चौड़ाई कितनी लेनी है। हमने यहाँ पर अपनी बुकरम की चौड़ाई यहाँ पे फाइव इंच है, पाँच इंच है, जो कि खुल के यहाँ पर दस इंच ऐसे हो जाएगी। अब यहाँ पे हम आपको neck cutting करना बताएंगे। सबसे पहले जब भी आप अपने लिए कोई गला कटिंग करते हैं तो आपको नीचे की तरफ जहाँ पे खुला हिस्सा होता है इसको ऐसा रखना है, बंद हिस्सों को ऐसा रखना है। और neck cutting करने के लिए हम यहाँ पर इसको ऐसा रखेंगे। अक्सर हम क्या करते हैं, इंची टेप को नीचे रखते हैं, नीचे नहीं रखेंगे हम, यहाँ पर नीचे थोड़ा गैप छोड़ देंगे इस प्रकार से। ऐसे छोड़ने के बाद अब आपको यहाँ पर ऐसे एक निशान लगा देना है। निशान लगाया और अब हम यहाँ पर निशान लगाएंगे नेक की चौड़ाई का। और सपोज that हम यहाँ पर नेक की ब्रॉडनेस चाहिए सिक्स इंच, सिक्स का हाफ होगा थ्री इंच। हम यहाँ पर थ्री इंच पर ऐसे करके एक मार्क लगा देंगे और ऐसे सेम निशान यहाँ पर भी लगा देंगे। ये हमारे नेक की चौड़ाई हो गई है। अब इसके बाद आपको यहाँ पर निशान लगाना है नेक की लंबाई का, कि आपको नेक कितना लंबा चाहिए। यहाँ से हमारा फ्रंट नेक बनेगा। तो मान लो हमारे हमें जो नेक चाहिए वो चाहिए हमें हमें यहाँ पे छः या साढ़े छः इंच चाहिए चाहिए छः या साढ़े छः इंच का हम ऐसे निशान लगा देंगे। जितना भी आपको लगाना लगा सकते हैं अपने हिसाब से। लंबाई और चौड़ाई को आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे निशान लगाएंगे नेक की शेप का, कि यहाँ पे हमें किस तरह की शेप चाहिए। यहाँ पे हमें पान शेप चाहिए, बोट नेक चाहिए, सॉरी पान शेप चाहिए या स्वीट हार्ट चाहिए, जो भी आपको शेप चाहिए आप यहाँ पे इस निशान लगा लीजिए। अब मान लेते हैं यहाँ पे हमें चाहिए पान शेप, तो हम इस तरीके की एक शेप का निशान ऐसे लगाते हैं। ये हमारा पान शेप हो गया है। आप इसमें कोई शेप, कोई और शेप भी बना सकते हैं। देखिए ये हमारा नेक हुआ। अब इसको हम यहाँ पे कटिंग कर देंगे। कटिंग करने के बाद अब यहाँ से इसमें अपना एक्स्ट्रा बुकरम ऐसे कटिंग कर देंगे। तो ये आपका जो नेक है यहाँ पर ऐसे आकर ये कटिंग हो गया है। ये हमारा सुंदर सा एक पान शेप फ्रंट का नेक ऐसे बन चुका है। इसके बाद हम इसकी सिलाई भी करना बताएंगे, लेकिन लेकिन उससे पहले आपको नेक की पूरी कटिंग बताएंगे। अब ये जो बुकरम आपकी बराबर से बची है, हम यहाँ से इसमें से अपना एक गला और कटिंग करेंगे। यहाँ से आपको इस साइड में ऐसे निशान लगाना है।
फिर एक निशान आपको यहाँ पर इसमें ऐसे लगाना है इस प्रकार से। और अब निशान लगाएंगे यहाँ पे नेक की चौड़ाई का। सेम निशान होगा, जितना आगे था उतने पीछे होगा थ्री इंच पर। और नेक की लंबाई आप यहाँ पर अपने हिसाब से कर लीजिए, जितनी भी चाहिए आपको, छः, साढ़े छः, सात जितनी चाहिए कर सकते हैं। मान लो हमें यहाँ पर सात इंच चाहिए तो यहाँ पे हम सात इंच ऐसे बना देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे वैसे नॉर्मली जो ऐसा होता है, जो आगे की तरफ अगर आपको शेप बनाते हैं तो पीछे की तरफ हमेशा राउंड नेक चलता है। तो आप यहाँ पर इस तरीके से एक राउंड नेक ऐसे बना सकते हैं निशान लगाकर। और इसमें आप चाहे तो कोई और शेप, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे काफ़ी बुकरम है, आप यहाँ पे कोई और शेप चाहे तो आप यहाँ पर आगे पीछे सेम कर लीजिए। आगे पीछे आप यहाँ पर पांच शेप भी बना सकते हैं या फिर कोई और शेप बना सकते हैं जिसमें बन जाए। वैसे गोल नेक, राउंड नेक ज़्यादा अच्छा लगता है पीछे की तरफ, तो यहाँ पर हम पीछे राउंड ही बनाएंगे। पहले हम इसमें ऊपर से और यहाँ से एक्स्ट्रा बुकरम को ऐसे काट देंगे और राउंड नेक जो भी शेप है आपकी यहाँ पर ऐसे कर देंगे। आप चाहे तो आगे और पीछे दोनों तरफ शेप भी बना सकते हैं, सेम शेप, या फिर आगे पीछे गोल भी कर सकते हैं, या फिर आगे की शेप और पीछे गोल कर सकते हैं, जो भी आपकी पसंद है आप ऐसे कर लीजिए। क्योंकि इस तरह के नेक बनने के बाद हमेशा अच्छे ही लगते हैं, चाहे आप कुछ भी बना लें। देखिए ये हमारा पीछे की तरफ का एक राउंड neck cutting हो चुका है, लेकिन अभी क्या है यहाँ पे ये दो पीस में है। हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम इसको ऐसे बराबर करेंगे और यहाँ पर एक सिलाई लगा देंगे तो ये जुड़ जाएगा। देखिए ये हमारा जो नेक है यहाँ पर ऐसे जुड़ चुका है। इसको आप पीछे बना लीजिए और इसको हम यहाँ पर ऐसे आगे बना लेंगे। अब इसमें यहाँ पे एक बात यह है कि यहाँ पे इसमें एक छोटा जॉइंट आ गया है, इस जॉइंट से कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको बिना किसी परेशानी के बना सकते हैं। इसमें आपका एक फ़ायदा ये है कि जो हमेशा आपकी बराबर से बुकरम बचती है उसको हम फेंक देते हैं। यहाँ पे आपको बुकरम को फेंकना नहीं है, सिर्फ यहाँ पे एक छोटा जोड़ आएगा और आपका नेक यहाँ पर जो आपकी वेस्टेज बुकरम होती है, वेस्टेज बुकरम से आप अपने नेक को इस तरीके से बना सकते हैं। देखिए बहुत सुंदर तरीका है। इस तरीके से आप बहुत कम बुकरम में आपने यहाँ पे दो नेक बना दिए हैं। अब इसके बाद में अब जो बुकरम है यहाँ पे हमारी बराबर से बची है, ऊपर से बची है, इस तरह की बुकरम को तो हमेशा फेंक ही देते हैं। तो हम यहाँ पर आज की इस वीडियो में आपको इस तरह की बुकरम को भी यूज़ करना बताएंगे। तो पहले तो जहाँ पे आपका खुला हिस्सा है यहाँ पे हम ऐसे cutting करके बराबर कर देंगे, इस तरीके से बराबर कर दिया है। अब यहाँ पर भी आपको जिस तरीके से आपने यहाँ से neck cutting किया था आपको यहाँ से भी neck cutting करना है। नीचे तरफ सेम ऐसे ही थोड़ा दबाव रखेंगे, निशान लगाएंगे, नेक की चौड़ाई का निशान लगाएंगे, इस मार्क को आप सीधा कर देंगे, सीधा कर दिया है। अब यहाँ पर जितना ही बड़ा आपको नेक चाहिए हम निशान लगा देंगे। हम यहाँ पे साढ़े छः इंच का six point half inch, six point half inch का नेक चाहिए। और यहाँ पर भी जो भी शेप आपको बनानी है आप यहाँ पर ऐसे करके शेप बना लीजिए, जो भी शेप आपको चाहिए। अब इसको भी cutting कर देंगे। इस तरीके से आप बहुत ही कम बुकरम में जो वेस्टेज बुकरम होती है उसको भी यूज़ करके आप इस तरह के नेक वगैरह cutting कर सकते हैं, बना सकते हैं और इसमें कोई भी किसी भी तरह की परेशानी नहीं होती।
देखिए ये एक हमारा नेक हो गया है। और इसके बाद में यहाँ पर भी सेम बुकरम बची है आपकी, तो यहाँ से भी आप ऐसे कीजिए, एक निशान लगाइए इस, इस प्रकार से, लंबाई, एक निशान यहाँ पर, और यहाँ पर निशान लगाएंगे नेक की चौड़ाई का सिक्स इंच पर, थ्री इंच पर, और जितना ही बड़ा आपका नेक चाहिए यहाँ पर निशान लगा दीजिए। अब यहाँ से आप अपनी एक्स्ट्रा बुकरम ऐसे काट दीजिए और यहाँ पर भी हम एक राउंड नेक गोल शेप ऐसे बना देंगे। Neck cutting हो चुका है। अब यहाँ पर भी जो दो पीस है इनको यहाँ पर सिलाई लगाकर जोड़ देंगे। ये देखिए दोस्तों, ये इस तरह की जो वेस्टेज बुकरम होती है हमने इसमें से अपने ये बाकी नेक भी ऐसे बना दिए हैं। देखिए ये आपके दोनों नेक एक कुर्ती में यूज़ हो जाएंगे और ये दोनों नेक आपके एक अलग कुर्ती में इस्तेमाल हो जाएंगे। आप यहाँ पे हमने एक छोटी बुकरम के अंदर दो कुर्ती के नेक, चार नेक ऐसे कटिंग कर दिए। वैसे इस तरह क्या होता है, इस तरह की बुकरम में सिर्फ ज़्यादातर लोग सिर्फ एक नेक, neck cutting करेंगे, कोई सभी एक neck cutting करेंगे, बाकी जो पूरी बुकरम होती है, जो उसके बीच का पार्ट है, जो उसके बराबर का पार्ट है, उसको पूरे को फेंक देते हैं, तो पूरा वेस्ट होता है। हमने आपको बुकरम को फेंकना नहीं है, आपको वेस्टेज बुकरम को इस तरीके से यूज़ करना है और आप बहुत ही कम बुकरम के अंदर इस तरह के नेक को बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा neck cutting हो गया है। अब हम आपको दिखाएंगे किस तरीके से आप इन नेक को बनाएं, जो बिल्कुल सही तरीका होता है। तो यहाँ पर हमने अपने, हमने अपने कोई भी दो नेक ले लिए हैं। दो नेक के लिए हमने दो कपड़े लेंगे इस प्रकार से। देखिए अब यहाँ पे हम इसको रखेंगे। सबसे पहले तो आपको अपने नेक की शेप के हिसाब से यहाँ पे सिलाई लगानी है, फिर बराबर से कपड़ा फोल्ड करना है जिस तरीके से हम नॉर्मली करते हैं। अब हम अपने बराबर कपड़े को ऐसा फोल्ड करेंगे और यहाँ पर भी सिलाई लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने कपड़ा फोल्ड किया और एक्स्ट्रा कपड़ा ऐसे कटिंग कर दिया। अब नेक को हम यहाँ पर ऐसे करके मोड़ेंगे और यहाँ पर कट लगाएंगे और नीचे की तरफ यहाँ पे आपको निशान लगा देना है। ये आपके नेक का सेंटर का निशान है। अब इसके बाद में हम अपनी कुर्ती का आगे वाला पार्ट लेंगे। ये आगे वाला पार्ट है। अब जैसा कट हमने यहाँ पे लगाया ऐसे कट यहाँ पे लगाएंगे ताकि आपको सेंटर का मालूम होता रहे। और बीच की तरफ यहाँ पर आपको सेम एक ऐसा निशान भी लगा देना है। ये निशान लगाने के बाद अब आपको अपना नेक लेना है। अब नेक की तरफ यहाँ पे आपका ऊपर कट होता है, नीचे निशान होता है। आपको ऊपर कट और नीचे निशान को बिल्कुल मिला लेना है, इससे आपका सेंटर मालूम रहेगा कि सेंटर कहाँ पे आता है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको एक सिलाई लगानी है नेक के बीच, बीच में यहाँ पे, ताकि नेक आपका इधर उधर सरके नहीं।
देखिए ऐसे हमने इसमें सिलाई लगा दी है। अब ये नेक आपका सरकेगा नहीं, जहाँ पे आपने फिक्स किया वहीं पे रहेगा। लेकिन जब आप प्रोफेशनल बन जाए, जब जब आपको नेक अच्छा बनाना आ जाए, फिर आपको इस सिलाई लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अभी अगर आप शुरुआत में हैं तो आपको सिलाई लगानी पड़ेगी। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब आपको अपने पूरे गले पर बुकरम के बराबर में यहाँ पर सिलाई लगानी है, फिर बीच से कपड़ा कटिंग करना है, फिर नेक को बाहर से अंदर की तरफ पलट देंगे। सिलाई लगाई। अब हम इसका कपड़ा कटिंग करेंगे। यहाँ पर आपको थोड़ा कपड़ा ऐसे छोड़ देना है। अब यहाँ पे जो आपका बचा हुआ कपड़ा है, यहाँ पे आपको कुछ कट लगाने हैं। ध्यान दें सिर्फ कपड़ा कटना चाहिए, जो सिलाई आपने लगाई सिलाई आपको नहीं काटनी। ये नेक बनाने का बहुत आसान तरीका है। अब हम इस नेक को ऐसे बाहर से अंदर की तरफ ये पलटेंगे और इस पलटे हुए गले पर आपको यहाँ पर एक सिलाई लगानी है, कच्ची सिलाई, जो कि हम बाद में निकाल देंगे नेक तैयार होने के बाद। ये आपका जो नेक है यहाँ पर बन तैयार हो चुका है। आगे तो कुछ ऐसा है और पीछे से ये कुछ ऐसा है। अब हम बनाएंगे पीछे का नेक। तो पीछे का नेक बनाने के लिए यहाँ पर हमने अपनी कुर्ती का बैक पार्ट लिया है। बैक पार्ट में यहाँ पे हमने ऐसे ऊपर कट लगाया है, नीचे की तरफ निशान लगाया है और ऐसे सेम निशान हमने नीचे और ऊपर कट लगा दिया। हमने नेक को भी अपना फ्रंट की तरह ऐसे तैयार कर दिया है, कपड़ा बड़ा लगा के। अब आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ ऐसे कट मिलाना है, नीचे तरफ ऐसे निशान, निशान मिलाना है और हम यहाँ पर अब सिलाई लगाएंगे। देखिए हमने आपको फ्रंट वाले नेक में पहले आपको सिलाई बीच में लगाना बताया था, फिर आपको यहाँ पे लगाना बताया था, लेकिन अब की बार हम यहाँ पर बीच में सिलाई नहीं लगाएंगे, हम यहाँ पर डायरेक्टली यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना, आपको सिलाई पहले बीच में लगानी, ये हम बता रहे हैं तब के लिए। अगर आपको काम करते हुए बहुत ज़्यादा समय हो चुका है, आपको विश्वास है कि आप कर सकते हैं तो तब कीजिएगा, वो नहीं तो पहले सिलाई लगाइए बीच में, जैसे हमने फ्रंट वाले नेक में बताया था आपको, उसके बाद सिलाई आपको बराबर में लगाना है। हम यहाँ पर आपको सिलाई डायरेक्ट लगा के दिखाएंगे। देखिए सिलाई हमने लगा दी है, हमारा नेक बिल्कुल अच्छे से बना है, लेकिन आपको सिलाई पहले बीच में लगानी पड़ेगी हमारी तरह। अब यहाँ पे हम अपना एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग कर देंगे।
ये कपड़ा हमने कटिंग किया और यहाँ पर बचे हुए कपड़े में इसे कट भी लगा दिए हैं। अब इसके बाद हम आपको दोनों शोल्डर को अटैच करना बताएंगे। अब शोल्डर अटैच करने के दो तरीके होते हैं। एक तरीका तो यह है कि जिस तरीके से हमने अपने नेक को ये पलटा है, यहाँ पर सिलाई लगाई है, आप इसको इस तरीके से कर लीजिए, मतलब इस तरीके से हम इसको पलट कर तैयार कर लेंगे। तैयार करने के बाद हम यहाँ पर इसमें दोनों शोल्डर को ऐसे मिलाएंगे और यहाँ पर ऐसे करके सिलाई लगा देंगे। इसमें प्रॉब्लम ये आती है, जब इसमें यहाँ पर सिलाई लगा देंगे, जोड़ लगा देंगे, तो यहाँ पे आपकी कंधी जो है इस तरीके से रहती है, ये अच्छी नहीं लगती। इसलिए हम यहाँ पर दूसरे तरीके से आपको करना बताएंगे। दूसरा तरीका ये होता है कि आपको अपने नेक को यहाँ पर ऐसे अंदर पलटना नहीं है, आपको अपने नेक को यहाँ पर इस तरीके से ये खोलना है। ऐसे खोल दिया है। अब जो आपका नेक का एक किनारा है जहाँ पे आपके दोनों पार्ट जुड़े हैं, इस किनारे पर आपको अपने दूसरे नेक को ऐसे रखना है। ऐसे रखेंगे और अब यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। इस तरह हमने लगाई। अब इसको हम यहाँ पर इस तरीके से, लेकिन पहले आपको दूसरा करके दिखा देते हैं, इससे आपको ज़्यादा समझ में आएगा। ये दूसरे पार्ट को भी यहाँ पर हम ऐसे करके खोल देंगे, किनारे पर ऐसे रखेंगे जहाँ पे जोड़ा है आपका। ये देखिए, अब ये जो आपका नेक है, इस नेक को हम यहाँ पर इस तरीके से खोलते हैं। देखिए ये आपका बैक पार्ट है, इस जोड़ को आपको हमेशा पीछे की तरफ ऐसे रखना है, ऐसे रखेंगे और फिर अपने नेक को हम इस तरीके से पलट देंगे। ऐसे पलटने के बाद देखिए ये जो आपका जॉइंट यहाँ पर लग गया है, लेकिन ये जोड़ आपका ऐसे करके ये बाहर नहीं आएगा, इस तरीके से पूरा अंदर कवर रहेगा। अब आपको यहाँ पर ऐसे करके एक सिलाई लगानी है, कच्ची सिलाई जिसे आपने आगे लगाई थी नेक में। नेक को ऐसे अंदर पलटेंगे और सिलाई लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों, अब आपको दिखा देते हैं कैसे हमारा शोल्डर बना है। देखिए ये हमारा आगे का नेक है, ये हमारा पीछे का नेक है और इसका जो शोल्डर है पूरा इस तरीके से आपके सामने ऐसे आ गया। ये बिल्कुल सही तरीका है। पहले जो हमने तरीका वो बताया था उसमें यहाँ पे आपका पूरा कपड़ा से बाहर रहता है, वो अक्सर बाहर भी नजर आता है, धागे भी निकल जाते हैं। उस इस, इस वाले नेक में वो वाली प्रॉब्लम नहीं आएगी। पूरा पूरा नेक का जोड़ है आपका यहाँ पर अंदर कवर रहेगा। इस तरीके से आज की इस वीडियो में आप, हमने आपको तीन टिप्स बता दिए। पहले हमने आपको kam bukram के अंदर neck cutting करना बताया, दूसरा टिप हमने आपको बताया है किस तरीके से आप नेक को अच्छे से बना सकते हैं, सेंटर भी आउट नहीं होगा। और तीसरा टिप हमारा यह है कि आप सही तरीके से शोल्डर को कैसे अटैच करें। तो यहाँ पे आके हमारा वीडियो पूरा होता है। अब इसके बाद भी अगर आपको कुछ अ, सवाल है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप हमारी Stitching के कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे हमने व्हाट्सअप नंबर आपको दिया हुआ, उस नंबर पर आप मैसेज करके क्लास की पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। ये हमारा पेड कोर्स होता है जिसमें हम आपको पैसे लेके सिलाई सिखाते हैं। डेढ़ महीना पूरा कोर्स होता है। और, और दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ये सब आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के आइकन को दबा लीजिए। दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye, thank you and take care.